Everyone, wishing you a very happy Sunday. आज का जो टॉपिक है बर्न योर बोट, और ये एक स्टोरी है जो एक बार एक जनरल अपनी सेना को लेके दूसरे देश में लड़ाई करने के लिए जाता है और उन दोनों देशों के बीच में एक नदी होती है। तो every time these guys goes with the boat और वहाँ पे जाते लड़ते हैं और वापस हार के बोट में बैठ के वापस आ जाते हैं। ये एक नहीं, कई नहीं, कई बार होता है। तो जनरल सोचता है ये हो क्या रहा है, क्यों हम बार बार हार जा रहे हैं, हमारी सैन्य शक्ति भी बराबर है लेकिन फिर भी हम हार जाते हैं। सो, इस बार जब लड़ने के लिए जाते हैं तो वो जितनी भी बोट से वो उस किनारे पहुँचे होते हैं उस बोट को वो जला देता है और अपने सैनिकों को बोलता है कि अब हमारे पास वापस जाने के अलावा, जीतने के अलावा कोई रास्ता नहीं, क्योंकि हम वापस नहीं जा सकते और जब तक हम जीतेंगे नहीं तब तक हम वापस नहीं जा पाएंगे। और आप मानेंगे वो लोग जीत जाते हैं। तो समटाइम्स इन आवर लाइफ हम लोग के पास चीज़ें होती हैं, हम लोग कंफर्ट लेवल पे होते हैं, तो sometime we don't take action. हम सोचते हैं ठीक है चल रहा है, लाइफ चल रही है, दौड़ रही है। इनफैक्ट आज के डेट में अगर हम हेल्थ की भी बात करते हैं तो सब लोग, सब लोग जब तक कोई, कोई कहते हैं ना कोई घटना ना घट जाए या कोई किसी के साथ कोई चीज़ ना हो जाए, तब तक वो आदमी उसको लाइटली लेके चलता है। और जब उन्हें पता चलता है कि ओ माई गॉड, मेरा कोलेस्ट्रॉल बढ़ रहा है, मेरा हार्ट बढ़ रहा है, मेरा ब्लड शुगर बढ़ रहा है, मेरे को दुनिया भर की प्रॉब्लम्स हो रही है और ये मेरे को फर्स्ट, फर्स्ट अटैक आ गया है, तो सारी एक्सरसाइज भी स्टार्ट हो जाती है। So it's just an example. So if you don't have anything and you have to you know reach to a certain stage, आप एफर्ट डालना ही पड़ता है जब उस स्टेज में पहुंच जाते हैं। तो why we will wait for that stage? We should always think that we have always burn our boat and we, हमारे पास और कुछ नहीं है सिवाय जीतने के। Thank you very much listening to me, joining Chain of Life.